नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल आर्बेस्योने इन क्लासेज में हो सदोस्तों हो चिक आपकी मांसे और आज लस्त पाइम बची कि अपकी माइबूड राइट आ अपने उसी पाइम के बारे अपने बात करेंगे तो My Good Right Hand poem है वो भी एक motivational poem है जैसे कि Risk थी आपकी वो motivational poem थी और उसी तरह ये जो My Good Right Hand है वो भी एक motivational poem है Risk के तरह ये भी student को motive करती है जब student मतलब अपने आतमबल यानि की आतमबल को खो देता है तो ये इसी संदर्ब में ये poem देई हुई है कि student अब देखते हैं बात करते है My Good Right Hand की तो My Good Right Hand है वो लिखी किसे दोरा है Charles Makay के दोरा है तो Charles Makay है अपने सबसे पहले इस से जो Charles Makay इस राइटर का नाम जाद करती है जैसे ये Mys Good Right Hand है तो M, Y को ऐसे लिखेंगे अपने My और मेके लिखेंगे म, A, C, K, A, Y यान कि यह M और Y यह इससे याद रह जाएगा में चाल्स मेके तो बात होगी चाल्स मेके की और चाल्स मेके है इन्होंने इनके एक बहुत ही परसिद बुक है जो जिससे यह यह देखे एक्स्ट्रा ओर्डनी पॉपुलर डिलूजन एड़ मेडनेस और प्राउट्स यह इनकी एक परसिद बुक है जिनकी वज़े से यह जाने जाते हैं चाल्स मेके और चाल्स मेके एक बहुत ही परसिद गीतकार, कहानीकार और उपनियासकार थे जिन्होंने बहुत सारे गीत भी लिखे, कहानी भी लिखी और उप्यास भी लिखे तो बात करते हैं अपने My Good Right Hand के ठीम की तो जो My Good Right Hand है वो एक मोटिवेशनल कोई में है और इसमें क्या है कि जो चाल्स मेके है वो एक समय में बहुत ही धनवान वेकती थे और फिर क्या होता है कि कुछ ऐसी परिष्टितियां आ जाती है कि उनके पास धन की कमी हो जाती है और बहुत ही गरीबी में पढ़ जाती हैं तो जैसी वो गरीबी में पढ़ते हैं तो वो क्या करते हैं कि अपने दोस्तों से साहता मांगते हैं और अपने दोस्तों से कुछ धन पैसे की उमीद करते हैं कि मेरे दोस्त हैं वो मुझे कुछ धन देंगे लेकिन होता कि है कि उसके दोस्त उन्हें कोई धन नहीं देते हैं बलकि उन्हें कुछ काम करने के लिए कुछ ऐसी उन्हें सिर्फ सला देते हैं और धन्व अगेरा कुछ नहीं देते हैं तो फिर क्या है कि वो निरास हो जाते हैं अचानक उसके उन्हों के दिमाग में यह आता है कि अभी भी दो विक्ति ऐसे हैं जो मेरी सहता कर सकते हैं यानि कि उनके दिमाग में आता है और फिर क्या है कि एक तो गोट और एक उनका जो दाहिना आत यानि my good right hand वो खुद के मनोबल पर आत्म विश्वास पर विश्वास करते हैं और फिर खुद के कड़ी महनत और hard work से वो फिर से दिमान हो जाते हैं जैसे ही वो वापस उनकी स्थिति अच्छी हो जाती है उनके पास धना आजाता है तो जो दोस्त उनकी मदद से तो फिर वो कहते हैं कि हमें सिर्फ एक तो गोड पर और एक अपने आत्म वल पर विश्वास करना चाहिए और hard work पर विश्वास करना चाहिए यह इतनी सी point थी यह हमें क्या है कोई work करने के लिए अपने जैसे जब इनसान ऐसी प्रिश्वितियों से घिर जाता है कि उन्हे कोई साहता नहीं करता तब हमें मोटिव करती है कि हमें अपने hard work पर विश्वास करना चाहिए देखे यहां पर लिखा है my good right hand जैसे अपने कोई भी काम करते हैं वो ज्यादता right hand से करते हैं और अपने तब इन्होंने अपनी point का नाम इस हिसाब से लिखा है कि my good right hand तो अप I fell into grief यानि कि जब कवी क्या कहता है कि मैं एक बार greedy में पढ़ गया था grief होता है greedy यानि कि वो कहता है कि I fell into grief मैं एक बार greedy में पढ़ गया and begin to complain और मैं शिकायते करने लग गया complain का अर्थ होता है शिकायत शिकायत I looked for a friend मैंने अपने दोस्तों की तरफ देखा but I sought him when but I sought him when अब यहां पर sought का अर्थ होता है to find something यानि कि कुछ ढूंडना या तलास करना to find something in when यानि कि मेरी तलास थी वो क्या थी where थी यानि कि पहली परे के अपने बात करते हैं पहली लाइन की I fell into grief मैं एक बार गरीबी में पढ़ गया and begin to complain और मैं सिकायत करने लगा I looked for a friend मैंने एक अपने दोस्तों की तरफ देखा but I sought him when लेकिन मेरी जो तलास थी वो वेर थी इन दोनों लाइनों का मतलब जब कभी गरीबी में पढ़ जाता है तो वो अपने दोस्तों से सहता मांता है वो यह सोचता है कि मेरे दोस्त है वो मेरी मदद करेंगे और फिर वो कहता है कि I look for a friend but I sought him when लेकिन मेरी जो तलास थी जो मैंने दोस्तों की तरफ उमीद भरी नजरों से देखा तो वो व्यर्थ थी उन्होंने मेरी सहता नहीं की companion, companion, वर साई and equitance वर कोल्ड, companion होते हैं मित्रगन, जो अपने दोस्त होते हैं वो मित्रगन और equitance होते हैं अपने जो परीचित यानि की रिष्टेदार या परीचित व्यक्ति जो companion वर साई, साई का अर्थ होता है संकालू यानि की जो companion अपने मित्रगन थे वो हिचकिचाने लगे मेरी मदद करने से और equitance वर कोल्ड और यहां पर कोल्ड का थंडा नहीं होगा, यहां का कोल्ड का अर्थ होगा शान्त यानि की जब मैंने मदद के लिए मेरे मित्रगन और equitance यानि परीचितों से जब मैंने अप they gave me a good counsel, good counsel का अर्थ होगा यहां पर अच्छी सला, उन्होंने मुझे क्या दी एक अच्छी सला दी, but dread their gold यानि की मुझे क्या है धन नहीं दिया, gold मतलब यहां पर इसका अर्थ होगा धन, जब मैं गरीबी में पढ़ गया तो मैंने अपने दोस्तों की तरफ देखा, उन्ह अर्थ होने मुझे क्या दी, एक अच्छी सला दी और धन नहीं दिया, बस इन लाइनों में यही का गया है, तो दोस्तों, अपने फर्स्टेंजा की करते है, explanation, तो जो फर्स्टेंजा है, अब मैं आपको बता रहा हूँ की poem होती है, वो explanation होती है, वो लिखनी कैसे है, देख अपने फर्स्ट हागे, उसके बार में आपको लिखना है, जैसे कि अपने रेफरेंस लिखते हैं, रेफरेंस में आप मैंने जो पहले रिस्क वाली वीडियो है, उसमें रेफरेंस लिखने के तरिक्के बताएं, आप ऐसे करना, description में लिंक दे दूआ, या वैसे आप रिस् is composed by Charles में के ये poet का नाम आगया, इतना इसमें reference में लिखना है, इसके अलावा कुछ भी ने लिखना आपको, उसके बाद में देखें, context में देखें क्या लिखना आपको, जो context होता है, वो जो आपके जो line ने दी होती है, उसी के बारे में संदर बबने हो लिखना होता है, द अपनी जो गरिबी के बारे मेंगे बता रहा है, and their behavior to his friends, और जो उनके friend है, उनके वेवार के बारे में बता रहा है, यनकि जब कवी गरीबी में पड़ जाता है, तब उसी condition के बारे में इस इन पंक्तियों में जिकर हुआ है, और उसके friends है, उनका जो बीहेव येव, जब आपको जो मैने यहां पे यहां पर जो लाइन लिखी आई फैल इंटू और यह जो लाइन है उननी में से उठा के आपको एकस्पेलनरी से लिखनी है कैसे देखते हैं बाहर करते हैं इस्क्लेवनेशन कीए तो the point fell into grief ये आपको यहीं मिल जाएगा पहली लाइन देखिए आइफी फैल इंटु ग्रीफ है ये आई को हटा कि आपको क्या लिखा है मैंने the point लिखा है तो the point fell into grief ये लिखा हुआ ग्रीफ कार्ड होते हैं को ग्रीबी में the point fell into grief एक बार कभी है वो क्या है गरीबी में पढ़ जाता है when his bad day start जब उनके बुरे दिन शुरू हो जाते हैं यानि कभी एक बार गरीबी में पढ़ जाता हो और जब उनके बुरे दिन start हो जाते हैं he looked toward a friend यह जो looked for लिखा हुआ है आप जैसे stanza है इसमें लिखा है looked for a friend तो यहां पर जो looked for a friend है यहां पर लिखा होगा looked for a friend अब looked यह लिखा है और यह a friend यानि for बीच में set आ दिया है यहां पर लिखा है he looked towards a friend उसके बाद में for help उन्होंने एक मित्र की तरफ देखा किसके लिए for help यानि साहिता के लिए but his search went in vain अब देखिए जो when in vain लिखा है उसमें बहां आपका लिखा है sort in vain उसमें लिखा है sort in vain, sort card मैंने बताया था to find something और in vain card बताया था weird तो देखिए but his search went in vain पर उसकी तलास है वो क्या है व्यर्थ गई तो यह went in vain लिखा है यहां पर his relative and friends avoided him यह उसमें लिखा है companion वर्षाई और वो लिखा है वहां पर उसमें देखो his relative and their यह लिखा है उसके जो relative थे जो companion लिखा है उसका companion का अर्थ होता है friends तो यह friends आ गया उसके बाद में वहां पर लिखा था equittance, equittance का यहां पर मैंने क्या लिखा है relative तो his relative and friends avoided him उनके जो मितर और जो रिष्टेदार थे उन्होंने क्या किया उन्हें avoid किया they gave him good counsel लिखा था मैंने वहां पर उस counsel की जगह आप क्या लिख सकते हो यहां पर counsel भी लिख सकते हो advice लिख सकते हो क्योंकि counsel का अर्थ ही सलाह देना होता है they gave him a good counsel उन्होंने क्या है a good advice उन्होंने क्या है मुझे सिर्क क्या दिया एक अच्छी सलाह दी but did not dare to help him with their money पर मोने क्या है मुझे दन नहीं दिया तो देखिए दोस्तों यह बिल्कुल easy line है उन्हीं जो स्टेंजा दिया है उसी में से अपने उठाके यह exploration बनाई है तो देखिए आगे next जो स्टेंजा है उसके तो देखिए दोस्तों second स्टेंजा इसमें लिए let them go I exclaimed जब कभी के कोई साहता नहीं करता है तो उससे गुस्सा आजाता है तो वो अपने मित्रों के बारे में कहता है let them go उन्हें जाने दो I exclaimed I have a friend at my side उन्हें जाने दो जो मेरी साहता करते हैं उन्हें जाने दो I have a friend my side मेरे पास अभी भी एक मित्र है जो मेरी साहता करेगा I lift to lift me and aid me whatever betide जो मुझे उपर उठाएगा यानि कि मेरे जो साहता करेगा और आत्म समान जब कोई मित्र उसकी साहता नहीं करता है तो वो कहता है कि मेरे पास एक ऐसा अभी भी एक ऐसा मित्र है जो क्या है मेरी साहता करेगा To trust to the world is to build on the sand यानि कि यह कहता है कि मित्रों पर अपने परीचितों पर विश्वास करने का मतलब है Build on the sand यानि कि रेट से महल बनाना यानि उन पर विश्वास करने का मतलब है कि रेट से महल बनाना I will trust but in heaven and my good right hand यानि यहां पर जो heaven लिखा है इसका आर्थ स्वहंग नहीं होगा इसका आर्थ होगा मैं सिर्फ किस पर विश्वास कर सकता हूं एक तो गोड़ पर और दूसरा यहां पर जो my good right hand है इसका आर्थ होगा मेरे खुद के hard work पर या मेरे खुद के आतम बल पर तो चलिए दोस्तों इसके context के बारे में बात करते हैं context में लिकाया the point had to face bad days जब जो कभी है वो बुरी दिनों का सामना कर रहा होता है None of his friend and relative gave him any help उनका कोई भी दोस्त और उसके जो परीचित है उन्हें क्या है कोई भी साहता नहीं करते अब बात करते है explanation की तो जैसे अपने पहले first explanation की थी उसी तरह अपने यह explanation बहुत easy तरीके से किया इन्ही जो word जो है उन्हें से उठाके अपने explanation को बनाया देखे क्या लिखा है कि the point says that कभी कहता है कि if none of his friends come to his help अगर उसका कोई भी दोस्त साहता के लिए नहीं आता है let them go यह देखी यहां पर लिखाना let them go यह same to same वैसा ही लिखा है कुछ एक word आपको इदर उदर करने है कि let them go away उन्हें जाने दो अगर मेरी साहता के लिए कोई नहीं आता है तो उन्हें जाने दो he doesn't need them मुझे उसकी कोई भी आवसकता नहीं है he has a friend उसके पास अभी भी क्या है एक मित्र है to helping him saitha करने के लिए it is useless in trusting the selfish people of the word यानि की जो selfish व्यक्ति है जो मित्र है उन पर विश्वास करना useless है यानि की व्यर्थ है जो in when लिखाता है न हो useless it is just to build a castle on sand यह देखिए यहां पर लिखा हुआ है जो build on a sand on the sand यह same to same यहां पर लिखा हुआ है it is just to build a castle on the sand यानि की इसका मतलब अपने जो दोस्तों और परीचितों पर विश्वास करने का मतलब है कि रेट से महल बनाना जिस परकार अपने रेट से महल नहीं बना सकते उसी परकार अपने दोस्तों पर विश्वास नहीं कर सकते the point trust in God and depend on his good right hand यानि की जो कभी है वो क्या कहता है कि मुझे किस पर गोड पर और अपने गुड राइट हैंड पर विश्वास है यानि कि अपने आतंबल अपनी कडी मैन है और यह क्या है गोड पर उन्हें विश्वास है देखिए यहां पर लिगा ना but in heaven and my good right hand उसी का heaven card होता है गोड और यहां पर लिगा trust in God और my good right hand दोस्तों देखते हैं next stranger आपका जो third stranger है यह गया कि my curse revived in my fortune despite यानि कि जो मेरा साहस है करज होता है साहस revived यानि कि वापस आ गया in my fortune despite my side यानि कि मेरे जो दुर्भागय है उसके बावजुद मेरा करज है यानि कि जो साहस है वह वापस आ गया देखिए दोस्तों ऐसे होता है कि जब कभी है वह डूइधा में पड़ जाता है तो वह यह कहता है कि मेरे पास अभी भी एक ऐसा मेत्र है जो मेरी सहता करे है यानि की वो खुद के आतम बल और हाड़ वर्क के बारे में बात कर रहा होता है फिर वो कहता है की मेरा जो करज है मेरा सास है वो मेरे हाड़ वर्क की वज़े से वो क्या है वापस आजाता है अब देखो And my hand was strong as my spirit was light यानि कि जो मेरा हाथ है, यानि कि मेरा जो मनोबल है, वो strong होता है, is my spirit one light, जैसे, it raised, अब देखिए, it raised me from sorrow, उसने क्या किया, मुझे दुख से बाहा निकाला, it saved me from pain, यानि कि, उसने मुझे दुख और दज से क्या है, बचाया, और बाहा निकाला, it fed me, and clad me again and again, उसने मुझे वस्तर पहना, and fed me, यानि कि, मुझे बोजन दिया, again and again, यानि कि, वो कहता है, कि, जब मैंने hard work किया, तो मुझे उससे क्या है, कि बोजन मिला, और अच्छे वस्तर मिले, again and again, यानि कि, बार बार, तो देलिए दोस्तों, यह अपने, third standard है, यह आपकी जो line है, उ तो कभी है, वो अपने मित्रों पर विश्वास करना, बंद कर देता है, यानि, stop it, यानि कि, बंद कर देता है, He believed only in God and His good right hand, उसे किस पर विश्वास होता है, सिरफ गोड पर, और अपने good right hand, यानि कि, अपने दाहीने हाज पर, और अपने इस गोड पर विश्वास होता है आप देखे, explanation देखते हैं, जैसे अपने पहले की इनी लाइनों में ची अपने उठा के explanation रही है, देखे कैसे, इस लाइनों में लिखा हुआ है अपनी क्या करना है माई करज की जगह लिखना है अपनी क्या लिखा है जो कभी है उसका साहस है वो वापस आ जाता है इसके बार में देखे क्या लिखा है इस गुट राइट हैंड प्रोवाइडेड स्ट्रेंथ तु हीम उसका जो दाहिनात यानि उसका जो हार्ड वर्क यानि उसके मनोबल से क्या है प्रोवाइडेड स्ट्रेंथ तु हीम उसे क्या है स्ट्रेंथ मिलती है His courage helped Him to rise above His sorrow उसके जो सास है वो उसे सहाइता करता है किस के लिए? His courage अपने दुख से बहार निकालने के लिए इसका courage है वो सहाइता करता है यहाँ पे लिखा यह अपने His courage helped Him to rise above the sorrow यह लिखा above the sorrow अब देखिए जो line हीख Quindi इसको अपने उढ़ा के क्या किया है देखिए यानि का it helped him to get to food and cloth again and again उसने क्या किया it helped him उसकी साय था कि get to food बोजन प्राप करने में and cloth यानि वस्त प्राप करने में again and again यानि कि बार-बार यानि जब भी उसे जरूरत पढ़ी उसकी cutting परिश्रम से उसे बार-बार क्या मिला बोजन और वस्तर मिले देखिए दोस्तों आराम से जो लाइने दी हुए उसी को अपने उसमें से कुछ चैंज करके आप आराम से इस explanation को कर सकते हैं चलिए दोस्तों अब हो जाती है यानि कि वह वापस रिच हो जाता है तो उसके जो friends है वह वापस आ जाते हैं तो फ्रेंड्स हो हैं जो मित्तर उसे छोड़के गए थे के एक एक करके वह वापस आ जाते हैं और जो डार्केस्ट एडवाईजर थे लुप्ट ब्राइड इस असन वह क्या है कि अब सुरे की तरह है चंकने लगए यानि कि जो उनके जो मित्तर थे जो डार्केस्ट एडवाईजर थे वह अब खुस है और सुने के तरह चमकने लगे हैं I need them no more अब मुझे उसकी कोई सायपता की ज़रूरत नहीं है as they are understand और वो खुद भी ये बात जानते हैं I thank the यह tswe है यह जो traditional English है उसमें skirt होता है यह you होता है वैसे तो यह traditional English में you को tswe लिखा जाता है I thank the I trust the my good right hand मैंने धन्यवार दिया मुझे मैंने यानि कि जो अपने good right hand है जो अपना अत्म विश्वास है अपनी जो hard work है उसका उसके वारे मों कह रहा है कि मैंने अत्मे उसे और उसे उसके बार में देखते हैं context the point here thanks God and his own hand यानि कि जो कभी है वो धन्यवार देता है God का और अपने खुद के right hand यानि अपने खुद के hard work पर that change his life and way of living जो उसने क्या है उसकी life है उसको change कर दिया और उसके जो way of living यानि उसके रहने का जो आई है वो किसकी वज़े से change हुआ एक तो उसकी खुद की महनत की वज़े से एक जो उसने God पर विश्वास किया था उनकी वज़े से अब देखते है explanation जो जैसे अपने इनी लाइनों में से निकाल का explanation यह भी उसी तरह ही जीवे में करें के अपने देखें इसमे लिगा all those selfish friends who had left the point have come back यानी कि जो उसके selfie smith थे जो उसे छोड़के चले गए थे उनकी साहता नहीं की थी जब वो वापस दन्वान हो गए तो वो वापस आगए थी यहां लिका है कि who had left him जो उन्हें छोड़के गए थे the point have come back वो क्या है वापस आगए है those dark looking advisor look bright and cheerful is the sun जो उसके जो dark advisor थे वो क्या है अब सुरे की तरह चंपने लगे है bright and cheerful is the sun यानी कि सुरे की तरह चंपने लगे है he does not need such selfish and useless person उन्हें अब उन selfish मित्रों की कोई जरूरत नहीं है useless person है उनकी अब कोई जरूरत नहीं है they also understand it वो खुद भी है इस बात को जानते है he again thanks his good right hand उन्होंने आंत में फिर अपने जो good right hand है उसका धन्यवा दिया देखिए यह आप लिखा हुआ ना selfish friend यह लिखाया the friends है left he coming back और उसके बाद में देखिए those dark advisor यह dark advisor यहां से अपने उठाया यह कुछ एक line है मैं आपको बता रहा हुँ अपने इन ही में से उठाया तो उमीद करते हैं कि आपको यह point समझ में आ गई है तो इसके अलावा अगर आपके कोई सुझाव है या कोई आपके क्यूश्य है तो आप वो क्या है comment box में comment कमेंट कर दीजिए हमें जब्दी समय मिलेगा हम पढ़त दीजिए